चुनाव के बाद जिस प्रकार का एग्जिट पोल के रुझान दिखा था, तब भी मैंने सभी एजेंसियों का धन्यवाद किया था कि दो दिन की खुशी कांग्रेस के नेताओं को मिली है। दस वर्ष का वनवास अभी कांग्रेस का हुआ है और दो तक भारतीय जनता पार्टी का शासन रहना है। हरियाणा प्रदेश विकसित प्रदेश बनेगा, भारत विकसित राष्ट्र बनेगा, तब तक इस देश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार रहने वाली है और इस देश की जनता भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से, भारतीय जनता पार्टी की काम से संतुष्ट है, भारतीय जनता पार्टी के साथ है और उसका प्रमाण इस 2024 के विधानसभा चुनाव में हरियाणा की जनता ने दिया है। स्पष्ट बहुमत की सरकार तीसरी बार हरियाणा प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की बनने जा रही है और जिस प्रकार के रुझान भी आए हैं, रुझानों पर विश्वास करते हुए हमें पूर्ण विश्वास है कि ये रिजल्ट इसी प्रकार का रहने वाला है। मैंने चुनाव के समय में भी बाइट दिया था कि बासठ सीटें भारतीय जनता पार्टी की आएंगी, लेकिन रुझानों से मुझे लगता है फिर भी विश्वास है कि बावन तक हम पहुंचेंगे और ये आंकड़ा बढ़ेगा और बावन तक जाने की संभावना है।
ओपिनियन पोल तो उल्ट थे।
अब ओपिनियन पोल उन्होंने किससे पूछताछ की? मैं भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष के नाते मैंने बीस हज़ार छः सौ उनतीस बूथ पूरे हरियाणा प्रदेश में है। प्रत्येक बूथ के अपने त्रिदेव से अपने बूथ के जो हमारे बूथ के एजेंट हैं, जो बूथ पर जिन्होंने पूरा दिन बैठकर लोगों से भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करने का जो प्रयास किया है, उन कार्यकर्ताओं की मेहनत को मैंने विश्वास रखा। उन कार्यकर्ताओं की जो फीडबैक आई उसी के आधार पर मैंने कहा था कि स्पष्ट बहुमत की सरकार हरियाणा प्रदेश में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की बनेगी और कार्यकर्ताओं की मेहनत रंग लेके आई है और वो उसके रिजल्ट सामने।